नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज का जो शेयर है C E S C C E S C limited के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए आज क्या है, CESC के अंदर गिरावट भी है, तो गिरावट की वजह क्या है, इसका आज क्वार्टर थ्री के रिजल्ट का अनाउंसमेंट होने थे, क्वार्टर थ्री का रिजल्ट अपडेट हुआ है, अभी थोड़ी देर ही पाँच दस मिनट पहले ही अपडेट हुआ है, जिस वजह से इसमें गिरावट देखने को मिल रही थी। हम उसके बारे में बात करेंगे, इसके क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा रहा, अच्छा रहा, बुरा रहा, क्या प्रॉफिट आया, उसके सबके बारे में बात करेंगे, क्योंकि रिजल्ट अभी तीन बज के तीन बजे के आसपास ही अनाउंसमेंट हुआ है और बीएसई पे इसका लेटर अपलोड हुआ, तो मैंने सोचा आप लोगों को सबसे पहले अवेयर किया जाए, आपको आगे की ट्रेडिंग कैसे करनी है उसके बारे में बताया जाए। तो प्लीज़ चैनल को, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए मैं पहले सबसे पहले हम कंपनी की वेबसाइट पर, कंपनी का काम क्या है, इलेक्ट्रिशियन का काम है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करती है, इलेक्ट्रिसिटी काम करती है। आप देख सकते हैं कोलकाता बेस्ट कंपनी है, इसमें पहले भी कॉल दिया था आपको, तो ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं, ठीक है ना। पावर सप्लाई का कंपनी का काम है, बेसिकली पावर डिस्ट्रीब्यूशन में अंदर है कंपनी का, पावर पावर सेक्टर की कंपनी, पावर सेक्टर में PowerShare में भी तेजी बाकी है। बाकी आज ये किस लेवल पे ट्रेड करा था उसके बारे में बात करने से पहले हम चलते हैं इसका सीधा सीधा क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के बारे में। तो देखिए मैंने इसका लेटर ओपन कर लिया बीएसई पे, जो इसका लेटर अपलोड हुआ अभी थोड़ी देर पहले। तो देखिए इसकी अनाउंसमेंट कब हुई है, रिजल्ट कब आया, तेरह जनवरी दो हज़ार बाईस आज के दिन रिजल्ट आया है। और देखिए मीटिंग जो अनाउंस, जब मीटिंग कंडक्ट हुई थी ये एक बज के पंद्रह मिनट पर हुई थी। तो मीटिंग का अनाउंसमेंट होने के बाद अब इसमें क्या चल रहा है वो देखते हैं, ठीक है ना। अब इसमें क्या क्या और बेनिफिट रहा रिजल्ट के अंदर वो देखेंगे हम सबसे पहले। तो देखिए हम इसके अर्निंग के अंदर चलते हैं, तो सबसे पहले अर्निंग्स क्या आ रही है, तो इसके अनाउंस अर्निंग्स जो आई है इसकी इन करोड़ में आई है। तो टोटल इसकी इनकम हुई है दिसंबर क्वार्टर के अंदर सत्रह सौ बीस करोड़ रुपए की। कितने की इनकम हुई है, सत्रह सौ बीस करोड़ रुपए की। और इसका टोटल एक्सपेंस हुआ सोलह सौ नब्बे करोड़ रुपए का, ठीक है ना। इसको प्रॉफिट आया नेट बिफोर टैक्सेशन के प्रॉफिट के बाद आया इसको, ये देख सकते हैं आप, प्रॉफिट जो आया इसको एक सौ चौरासी करोड़ का आया है, ठीक है। और ईपीएस जो इसका आया, ठीक है, अर्निंग पर शेयर आया इसका वन पॉइंट थर्टी नाइन, ठीक है। अब देखिए हम चलते हैं इसके अंदर, देखिए प्रॉफिट जो था आप देखते हैं सितंबर के अंदर, जून क्वार्टर के अंदर 2000 क्वार्टर के इनकी सेल कितनी थी, टोटल सेल थी इक्कीस सौ तेईस करोड़ रुपए की। इनका एक्सपेंस था उन्नीस सौ बारह करोड़ रुपए का। और इनका ऑपरेशन प्रॉफिट जो आया था, ऑपरेशन प्रॉफिट आया था बिफोर टैक्स आया था तीन सौ छः करोड़ रुपए का। और आफ्टर टैक्स प्रॉफिट आया था इनको दो सौ पैंतीस करोड़ रुपए का। और इनका ईपीएस टोटल, टोटल जो ईपीएस था इनका वन सेवेंटी एट था। वहीं चलेंगे हम ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो ईयर ईयर वाइज भी देखेंगे तो आप इसके अंदर देखिए लास्ट लास्ट ईयर से कंपैरिजन करेंगे तो इनके सेल में थोड़ी सी बढ़त देखने को मिलेगी। कैसे देखिए आप ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो ईयर ईयर वाइज देखिए क्या आता है इसके अंदर। देखिए लास्ट ईयर इनकी सेल थी सोलह सौ सतासी करोड़ रुपए की, तो ईयर ईयर वाइज सेल में तो इजाफा देखने को मिल रहा है आपको। क्वार्टर क्वार्टर वाइज सेल में डाउन देखने को मिला है, क्योंकि देखिए इस सितंबर, इस दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट के अंदर सत्रह सौ बीस इनकी सेल हुई है, ठीक है। लास्ट, लास्ट क्वार्टर इनकी सेल थी इक्कीस सौ तेईस और लास्ट ईयर इनकी लास्ट ईयर इनकी सेल थी सोलह सौ सतासी। तो सेल में तो इजाफा देखने को मिल रहा है ईयर ईयर वाइज और डाउनफॉल देखने को मिल रहा है क्वार्टर क्वार्टर वाइज। अब चलते हैं इनका ऑपरेशन प्रॉफिट। तो ऑपरेशन प्रॉफिट आया था बिफोर टैक्स इनको इस क्वार्टर में पड़ा इनको दो सौ इकतीस और लास्ट क्वार्टर पड़ा था इनको तीन सौ छः और लास्ट ईयर पड़ा था दो सौ आठ। तो ईयर ईयर वाइज तो रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है हमारे को। लास्ट, लास्ट ईयर इनका ईपीएस था वन पॉइंट थर्टी यानी वन पॉइंट सैंतीस और इस ईयर इनका इस, यानी कि इस क्वार्टर इनका प्रॉफिट आया ईपीएस आया इनका एक पॉइंट उनतालीस। तो देखिए ये देखने वाली समझने वाली बात है कि इनका ईयर ईयर वाइज तो रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिला है, बाकी थोड़ा डाउन मिला है आपको quarter quarter wise. Quarter quarter wise sale में डाउनफॉल देखने वाला, ईयर ईयर सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है। तो ये थोड़ा ऊपर नीचे चलेगा, बाकी कोई बड़ी वैसा कुछ नहीं है। बाकी जो कोई घटा कोई घटाने वाली बात नहीं, कोई घबराहट होने वाली बात नहीं कि रिजल्ट काफ़ी बेकार है, रिजल्ट काफ़ी अच्छा खासा मिला जुला आया। ईयर ईयर वाइज सेल में अप देखने को मिला है और क्वार्टर क्वार्टर वाइज डाउन देखने को मिला, बाकी और कोई वजह नहीं है। इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। आप देखते हैं इसका मार्केट कैप कितना हो गया आज की डेट में। देखिए आज का मार्केट कैप है बारह हज़ार दो सौ बयालीस करोड़ रुपए का, स्टॉक पी हो गया है एट पॉइंट नाइन्टी एट का और return of R O C E इसका हो गया तेरह पॉइंट तेरह परसेंट, बुक वैल्यू इसकी सेवेंटी एट हो गया, R O return of equity इसकी हो गई तेरह पॉइंट सत्रह परसेंट और फेस वैल्यू इसकी एक रुपये की और डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया है फोर पॉइंट नाइन्टी टू परसेंट। देखिए कंपनी ने अभी डिविडेंड का कोई अनाउंसमेंट हुई है यहाँ पे, रिजल्ट के अंदर कोई डिविडेंड के अनाउंसमेंट नहीं आई है, तो रिजल्ट के अंदर अगर आता तो मैं आपको जरूर शेयर करता, अभी कोई अनाउंसमेंट नहीं आई है। तो बेसिकली मोटा मोटा कहानी आपको समझ आ गई है। आप देख सकते हैं आपको ईपीएस का डाउनफॉल नहीं है, अप ट्रेंडिंग आ रखा है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। इनका रिजल्ट अच्छा खासा देखने को मिल रहा है आपको ईयर ईयर वाई, तो काफ़ी घबराने वाली बात नहीं है। उसके थोड़े शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं अगर अपडेट हो गई होगी तो। देखिए दिसंबर के अंदर इनकी शेयर होल्डिंग में क्या बदलाव देखने को मिला है। दिसंबर क्वार्टर के अंदर इनकी प्रमोटर की होल्डिंग तो सेम है फाइव बावन पॉइंट ग्यारह परसेंट की। डी I S की होल्डिंग में बढ़त देखने को मिली है। देखिए डी I S ने सितंबर के अंदर इनकी डी I S September quarter के अंदर डी I S की होल्डिंग थी बारह पॉइंट पचानवे और बढ़ के हुई है तेरह पॉइंट सैंतालीस। नहीं एफ I S की, सॉरी एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। Last quarter F I S की होल्डिंग थी बारह पॉइंट पचानवे और बढ़ के हुए तेरह पॉइंट सैंतालीस और डी I S ने अपनी होल्डिंग हटाई है। तो लास्ट क्वार्टर डी I S की होल्डिंग थी तेईस और वो घट के हुई है बाईस पॉइंट जीरो छः और गवर्नमेंट की holding zero point one zero point zero one है, वो अभी भी सेम है, मेंटेन रखी है। और पब्लिक की होल्डिंग बढ़ गई है थोड़ा सा। लास्ट क्वार्टर सितंबर में पब्लिक की होल्डिंग ग्यारह पॉइंट नाइन्टी थ्री थी, वो बढ़ के हुई है बारह पॉइंट पैंतीस। तो देखिए इसके अंदर क्या हुआ, डी I S ने अपनी होल्डिंग हटाई है तो अपना एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है इस क्वार्टर के अंदर दिसंबर का। ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है कि एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। तो ये काफ़ी मोरल द स्टोरी ये है कि शेयर का जो रिजल्ट है काफ़ी अच्छा है।
गुना देखना, सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है आपको ईयर ईयर वाइज, और बाकी आपको क्वार्टर क्वार्टर वाइज सेल में डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। और क्या इसके अंदर कोई कोई अपडेट वैसी नहीं है इसके अंदर, कोई शेयर के अंदर कि इसके अंदर कोई डिविडेंड भी नहीं आया। अब चलते इसके अंदर आज चला क्या वो समझते, तो आज ये जीरो पॉइंट सत्तर परसेंट की गिरावट के साथ ये बंद हुआ है। तो आज ये ओपन होता तिरानवे रुपये पे, हाई मारा इसने तिरानवे पचपन पैसे का, लो मारा इक्यानवे पे जीरो पाँच पैसे का। इसका फिफ्टी टू हाई है एक सौ दो रुपये पैंतालीस पैसे, फिफ्टी टू लो है सत्तावन रुपये बहत्तर पैसे का। अब यहाँ से कितनी और गिरावट होगी कि रिजल्ट का इंपैक्ट क्या होगा देखने को अब समझाता हूँ मैं आपको। तो इसने पाँच दिन के अंदर हमें तो वन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, वन मंथ के अंदर ने दो परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर ने आठ परसेंट रिटर्न दिए, ईयर टू डेट के अंदर ने चार परसेंट रिटर्न दिए हैं। अब देखिए स्लो मूविंग के साथ शेयर चलता है और थोड़ा लेट चलता है, लेट तरीफे में चलता जरूर है, शेयर के अंदर मूवमेंट जरूर बनता है। तो ये तो इसका रिजल्ट की बात हो गई। अब चलते हैं चार्ट के अंदर क्या इंडिकेशन, उससे पहले हम Ticker Tape की साइड पर, Ticker Tape की साइड पर हमें forty ninety four percent analyst हमेशा बाय करने के लिए बोल रहे हैं और quarter year year wise company का शेयर अप ट्रेंडिंग में रहता है। अब देखिए इसके अंदर और क्या देखने को मिल रहा है। देखिए अब मैं इसका डेली चार्ट ओपन कर रखा है, डेली चार्ट पे क्या इंडिकेशन बन रहा है। देखिए आज जो इसमें कैंडल बनी है वो बनी है हैमर कैंडल बनी है और वो भी कैंडल बनी डाउनफॉल की तरफ बन रही है। तो हमें क्या करना है इसके अंदर, आपको अगर इसमें अगर फ्रेश बाइंग कर सकते तो मुझे नहीं लगता है ये 87 को तोड़ेगा ये, क्योंकि 87 पर अच्छी खासी सपोर्ट बनी हुई है इसके अंदर। और मैंने जो पहले टारगेट दिए थे 105 तक के टारगेट में बेशुमार रहेंगे, क्योंकि रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिला तो इसमें 105 तक के लेवल अच्छे खासे दिख जाएंगे आपको। तो आपको क्या करना है इसके अंदर, शेयर के अंदर रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, रिजल्ट में कोई कोई वो नहीं है, कोई बेकार रिजल्ट नहीं आया, अर्निंग बढ़ी है, ये ईयर ग्रोथ देखने को मिली है, क्वार्टर क्वार्टर थोड़ा सा डाउन मिला है, तो अप डाउन तो हर शेयर के अंदर चलता रहता है। बाकी कोई ख़राब रिजल्ट नहीं है, रिजल्ट मिलते जुलते हैं, वैसे कोई पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये गिरता भी है तो एक सौ सत, सतासी से नीचे नहीं जाएगा, सतासी तक इसके अच्छे खासे मेरे को दिख रहे हैं। तो आपको क्या करना है, सतासी तक के लेवल के होल्ड कर सकते हैं। और अभी भी फ्रेश बाइंग करिए तो आप कर सकते हैं नब्बे रुपये के लेवल से आप बाइंग कर सकते हैं। तो यहाँ से एक सौ दस तक के लेवल इसमें ईजी तरीके से दिख जाएंगे आने वाले टाइम पे, क्योंकि इसमें ब्रेकआउट का मूवमेंट था और आज जो गिरावट देखने को मिली है वो गिरावट एक ही वजह थी इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के अनाउंसमेंट की वजह से, क्योंकि आज के अर्निंग शो होनी थी, इस वजह से इसमें गिरावट देखने को मिली है। बाकी अर्निंग काफ़ी अच्छी है और रिजल्ट में इंपैक्ट आपको कल की डेट में देखने को मिलेगा। तो सत्ता छियासी रुपये के स्टॉप लॉस सब बाय करके भी चल सकते हैं, इसमें सतासी का स्टॉप लॉस लेके चलेंगे तो आपको डेफिनेटली अच्छे रिटर्न मिलेंगे इसके। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.